दोस्तों आप जानते हैं कि ये चुनाव और इस चुनाव में आदर्स आचार संगिता लगा हुआ है हलाकि ये बड़ी अजीब बात है कि देश के प्रधान मंत्री ही इस आदर्स आचार संगिता की धजियां उरा रहे हैं लेकिन हम देश में लोग कंत्र में भरोशा करने वाले लोग हैं कि नहीं हैं इसलिए हम नियम कानून का पालन करेंगे और नियम काइदा ये कहता है कि हमारे पास वक्त की बहुत दमी है इस लिए मैं सबसे पहले माफी मांगना चाहता हूं हमारे पार्टी के जो बरिष्ट नेता है हमारे राज्जी के जो बरिष्ट नेता है हमारे जिले के जो बरिष्ट नेता है और हमारे समर्थन में लॉक्टर दफील खांग से लेकर सहला राशिद से लेकर एम योई स्यू के प्रेसिडंट और तमाम लोग जो इस सभा में मौझूद है लेकिन मैं उनको बता और स्पीकर यहां नहीं मिला सकता हूँ इसके लिए उनसे हाग जोड़कर माफी मांगता हूँ दोस्तों इसके साथ साथ मैं माफी मांगना चाहता हूँ जेवकान यात्री हैं इस सभा के वज़ा से इस यातायात में जो थोड़ी सी परेशानी हूई है और हमारी विशाल रैली के चलते विशाल जन्द जथा के चलते जो परेशानी हूई है उसके लिए आप तमाम लोगों से हाथ जोड़ करके माफी मांगता हूँ दोस्कों, आप सब जानते हैं कि हमारे वेगुसराय जिला में चुनाव है वेगुसराय लोगसवाच्चात्र का चुनाव हो रहा है और आप मेंसे कोई इस बात को इंकार नहीं कर सकता फुद भाजपा के लोग जो मोधी मोधी का मंत्र जबते हैं चीजू चैनल के लिए लेकिन को एक समझना होगा कि इस बेगुशाय कि चमचा में एक और बरी खतरनाक चीज हो रही है, वो खतरनाक चीज ये है कि भाजपा चुराओ जीतने के लिए लगातार वेगु सराय की धर्ती का अपमान कर रही है, अपमान कर रही है कि नहीं कर रही है? हम इस साह चल करके आते हैं, और दिंकर जी की पुन्नितिथी के मौके पे कहते हैं, कि दिंकर जी की जैनती है, और जब वेगु सराय के लोग जो मंच पर खरे थे, उन्होंने टोका, तो कहते हैं, जन्नितिथी और पुन्नितिथी में कोई अंतर नहीं हो रही है, जिनको जैनत और पुन्नितिति का अंतर नहीं मालूम हो वो क्या था किस देश को चलाएंगे मैं उनको चुनों की दोना चाहता है और घाशन के पहले वाक इसे लेकर आखरी वाक तक जो एक बात कॉमन थी वो ये थी कि वो सामने से जूट हो रहे थी और जूट इस तरीके का जूट कि एक क जहावत बरी मस्बूर है ठोथा चना भाजे घना तो यह जो ठोथा चना थे यह बहुत घना बाज रहे थे लेकिन बाजते बाजते वो बाज गए जो इनको बाजना नहीं था इन्होंने कहा कि बरावनी फर्टिलाइजर बंद हुआ है कॉंग्रेस के जमाने में अडल व्य कॉंग्रेस का राज-काज बताते हैं और बीच में जो भाजपा का शाशन है उसको जोड़ करके कहते हैं कि 70 साल में इस देश में कुछ नहीं होगा मेरा सवाल यह है कि आप अगर उनकी बातों को ध्यान से सुनेंगे तो आप एक बात पहस्यूद करेंगे कि उनके पास इस देश के लोगों के लिए बेगुसराइज के आम अबान के लिए कोई एजंडा नहीं है कोई मुता नहीं है इसलिए वो यहां आए हैं करना चाहता हूं कि आज जब आप बेगुसराइज लोग सभाच्षेत में चुना प्रचार को देख रहे हैं तो आप एक चीज गौर से देखा होगा कि हमारे लोग जो इस लड़ाई में यह समझते हैं कि अगर लोग तंत्र में चुना हो रहा है तो वो लोगों के सवाल प लेकिन आप देखेंगे कि जो भाजपा के लोग हैं उनके पास कोई मुद्दा नहीं है सिवा इस बात का कि वो क्या काम किये हैं यह जंता को बताने के लिए थ्यार नहीं है वो ये गिनार हैं कि विपक्ष की क्या कमी है आप मुझे बताईए कि अगर विपक्ष में कमी नहीं होती अगर विपक्ष के उपर जंदा ने सवाल नहीं खड़ा किया होता तो आप बताईए कि क्या वेगू सराय के लोग या देश के लोग विपक्ष को दुबारा मुखा देते या दुबारा मुखा नहीं देते लोग कंत्र में यह सवाल नहीं है कि विपक्ष क्या कर रहा है लोग कंत्र में ये सवाल होना चाहिए कि सत्ता पक्ष क्या कर रहा है सरकार क्या कर रही है इस सवाल को पुछा जाना है विपक्ष ने क्या किया उसका लेखा जोखा जनता ने देखा अगर जनता उससे खुश होती तो प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी नहीं होते फिर से मनमोहन सिंग देश के परधान मंतरी होते अगर मनमोहन सिंग देश के परधान मंतरी नहीं बने और नरेंदर मोदी को लोगा ने देश का परधान मंतरी बनाया इसका मतलब ये है कि मोदी जी आप जो है बाल पोथी की मनोहर कहानिया मत बनाईए ये मत समझाइए कि नेहरू जी क्या थे ये बताईए कि आपने क्या किया है लोगों के खादे में 15 लाख रुपया पहुंचा कि नहीं पहुंचा इस सवाल का जवाब दीजिए इस सवाल का जवाब दीजिए कि लोगों को 2 करोड नौकरी क्यू नहीं मिली इस बात का जबाब दीजिये कि आपने नारा लगाया था पिषले चुनाव में बहुत हुआ किसानों पर रख्या चाए अब की बार मौदी सरकार क्या हुआ किसान का किसान की हालत यह है कि 12,000 किसानों ने आख्या की है और किसानों को जो बीमा देने वाली कंपनी है उसको दस हजार करोड का मुनाफ़ा हुआ है ये है किसानों की हालत इस देश में और आपको सुनकर के आस्चरज होगा कि इस बार बनारस में तमिल नाडू के 111 किसानों ने ये संकल प्रिया है कि इस जूटे परधान मंत्री के खिलाब वो नामंकन भरेंगे उनके खिलाब वो चुनाव लड़ेंगे बनारस से ये उनका प्रिया है एक करब किसान मर जाए खेतों में और उनका बच्चा जवान मर जाए देश की सीमा पर ये अपनी फीफ थप थपा करके भरजी राष्टवाद का नारा लगा करके इस देश की सत्ता पे काबिज होना चाहते हैं कुछ बात को आप से कर दो क्या होता है राष्ट बात राष्ट का मतलब क्या होता है राष्ट राष्ट के लोगों से बनता है अगर देश में किसान आत्म हत्या कर रहे हो अगर पैंटालीस साल में देश सबसे ज़ादा अगर इस देश में इंजिनिरिंग करने के बाद नौजवानों को कहा जाए कि आप पकौरा बेचिए यह शिच्छा का आपमान है यह लोगों का आपमान है इस बाद का आपकौरा दोस्तों यह गंभीर सवाल है इस सवाल को आप समझिए कि जिनके बच्चे सहाधत दे रहे हैं जिनके पिताजी खेतों में मर रहे हैं यह दोनों किसान से लेकर जवान तक आज प्रधान मंतरी नरंदर मोदी के खिलाब बनारस से चुनाव लगने जा रहे हैं बीएसेट का वो जवान तेज बहादूर याणब बनारस से चुनाव लगन रहा है और 111 अपिसान बनारस से चुनाव लगन रहा है यह इनकी हकिकत है और अमित साह आकर के रास्त्र कभी की इस धर्ती पर हमको रास्त्रवाद का पाठ पढ़ाने के लिए आये थे अब बात मैं आपसे पूछना चाहता हूँ यह कहते हैं टुकडे टुकडे गैंग कौन कर रहा है तुकडा तुकरा इस देश को अबने दिल पर हात रखिएगा और एक बार सोचिएगा कि किसने इस देश को टुकरा टुकरा करने का प्लान बना रखा है आप जोड़ा उसके बारे में समझे चुना हो रहा है वेगुस राय में चुना हो रहा है एक सकेंड हेंड मिनिस्टर हमारे पास चुनाव लगने के लिए आए हैं सकेंड हेंड राना लेका है और वो सकेंड हेंड मिनिस्टर उनकी सचाई क्या है सचाई यह है कि आप उनका सोचल मीडिया प्रोफाइल जाकर के चेप कर लीजिए। उनकी मिनिस्ट्री क्या कर रही है। इसके बारे में आपको कोई जानकारी नहीं मिलेगी। इस बात पर लोगों को पाकिस्तान भेजा जाएगा इस बात की पूरी जानकारी आपको भी चाहेगा। जो मोटी जी की रहईली में नहीं जाएगा तो देश दिरोही होगा। नहीं कील सीख मंगोब है। अब के होångे है। कि कुछ भी हो जाए हम नवादा से ही चुनाव लड़ेंगे नवादा से यदि नहीं लग ने दिया जाएगा तो हम राजनी की से सन्यास ने लेंगे सन्यास तो वह नहीं लिए बेगु सराय के लोग उन्पिस तारी कौन को सन्यास देगा दिजेगा विदेगा की बुझालखी ना हड़किया दिराच गए बड़ायास भड़ा लागए थी ना जोएट पिचेल ने थी बेगु सराक धर्ती चिकए बेगु सराक धर्ती और पिछ किया है इस बात को आप हमको सोच करके बताईए कि किस मुह से इन्होंने इस मिट्टी के लाग को गद्दार कहने का काम किया इस बात को आप सोच करके बताईए छोड़ दीजिए हो सकता है कि आपको मेरी बात पर भरोसा नहीं हो मान लेते हैं एक बात बताईए खुद पर पहरोसा है की नहीं है अपने दिल पर हाथ रखकर करके बताईए आपका दिल कहता है कि बेगुसराय में गड़दार पैदा हो सकता है सोच के बताईए यह किस मुह से आकर बेगुसराय में कहते है कि नमूना है ए साहाब हम तो नमूना नहीं है लेकिन आपको देख करके लगता है कि आप गोड़से का नमूना है और मैं आपको कह देना चाहता हूँ कि ये धर्ती रॉक्टर बाबा साहब भिम्रा अंबेदकर की धर्ती है ये धर्ती सहीदे आजम भगर सिंग की धर्ती है ये धर्ती महात्मा गांधी की धर्ती है ये धर्ती वेगु सराय एक से एक सहीदों की धर्ती है इसलिए अगर आप हमारा नमूना देखना चाहते हैं तो परधान मंत्री से जड़ा कान में पूछ दिजिएगा और बताइए कर लगाना है लगा लीजिए अपने लुटेरे दोस्तों को बुला लीजिए खरीद लीजिए उनके दम पर अपने मीडिया चैनलों को लेकिन हम आपको बताएंगे कि कॉर्परेट से पावर से चादा पावर्फुल इस देश में पिपल्स पावर होता है यह बात आपको एक पूरी ताकत लगा दिये हैं एक मिनिस्टर सहाब को चुनाव लगने के लिए भीजे हैं मंत्री जी करें नहीं हम बेगुसरा नहीं जाएंगे है हम इस साथ बोले कि आप हमारे बहुत अच्छे मित्र हैं आप बस किसी तरह से हिंदू-मुसल्मान करके समसान कभरिस्तान कर करके बेगुसरा इसे चुनाव जीत करके आजाईए हम आपको कुछ ना कुछ पकड़ा देंगे हम बेगुसरा एक लोग तुकड़ा पर पढ़े चाया है जो इस देश में चाप लूसी के तुकड़े पे पलते हैं वही इस देश में मजदूर और किसानों के लगने वाले को तुकड़ा तुकड़ा कहते हैं इस बात को याद रखनीजेगा और ये जो चाप लूसी के तुकड़े पे पलने वाले लोग हैं इस देश को जो लूटने वाले पूंजी पती हैं उनके तुकड़ों पे जो पलने वाले लोग हैं इस देश में किसानों जवानों और इस लेकिन बेगु सराय के लोग अपना सच जानते हैं तो बेगु सराय के लोगों को ये ओधर्दी रास्त कभी पैदा करती है रास्त द्रोही नहीं पैदा करता है और रही बात मुकदमे की तो ए साहब faithful एक जार मुकदमा कर लीजिए हम तो जेल से निकल करके कह दिए थे जब तक जोल में चना रहेगा। डर नहीं लगता है आपसे। डर नहीं लगता है। आप पूरी कोशिश कर लीजिए। इस बात से फर्क नहीं पड़ता है। आपको जितना हमको गदार कहना है कह लीजिए। क्योंकि हम यह जानते हैं कि सच को कोई बदल नहीं सकता। बदल सकता क्या। HDFC बेंग के सामने हम ख़रा होई कह यही SBI चीक है SBI होजीता। बोलो टेक्स्टाबेर SBI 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 HDFC SBI होजीता है। हमरा बगलमाय को कहते देश द्रोही, देश द्रोही, हम देश द्रोही… ऋजे भायए। और गलती कीये हैं यदि तो बकवास करना बंद की जीए सबूत In effe कीजिये और हम जानते हैं कि आप अपना सबूत मिटाने में माहिड है लेकिन हम अपना कोई सबूत नहीं मिटा रहे हैं क्योंकि हमारा सबूत देश को तोरने के लिए नहीं देश को जोरने के लिए है इस बात को याद रखिए रहा है जो लोग इस देश में चुनाओ के वक्त हिंदू और मुसल्मान कर रहे हैं जो लोग चुनाव के बक्त में समसान और कब्रिस्तान कर रहे हैं, जो लोग चुनाव के बक्त में मंदिर और मस्जित कर रहे हैं, दर असल वो देश तोरने का काम कर रहे हैं। और हुमको एक बात कह देते हैं कि इस धर्ती को अगर किसी चीज ने बचाई है तो वो है इस देश की गंगा जमनी तहजीव और गंगा जमनी तहजीव यह होता है कि जब हम बुत्रू रहे हैं तो हम्रा भीड़न लोग नारा लग ले रहे हैं भारतमा के चार सिपाही हिद्यों मुस्लिन से खिविसाए हम इन नारों को सुन करके बरे होए हैं और जितना छोटा दिमाग है उतने छोटे दिमाग से ही यह समझने की कोशिश करते थे कि इस देश की क्या खास बात है रमजान जब आप बोलेंगे तो राम का नाम आता है और हिंदूों के मंदिरों में बस्ता है यह इस देश की खासिएंगे यह इस देश की खासियत है कि आप इलाकोंमें घूंड करके देख लीजिए आप कई बार हिंदू और मुसल्मान में फर्कर नहीं कर पाएंगे जो लोग रम्मोन और डलिट में सब्रक कर रहे हैं उनसे रह को बताइए दिल पर हाथ रख करके आप हमको बताइए कि अच्छा इन्वस्टी अधी बेगुसराय में बनेगा बढ़निया अगर विसकी ज्यादा बेगुसराय में बनता है तो खाली बावने पढ़ते गभूम्यारों पढ़ते हैं सब्क सbor guarantees चान रहने हिंदू के समय खिए सब्सकान कोई। पीष्क के समय नहीं देंगे म neutron के सब्सक्रूच हो हिंदू कोई। पूर पीष्क 28олет में मतलं के हैं सब्सक्राइब के रहेने खिकोई। सब्सक्राद मतले नहीं डेनी खिर इसका कमेच हैं। कोई अगर कहें रूपा ले गरिक नाई ना एक रा हम नाई छूब एक रा दिदलित छुल कहें कोई कहें ने ने तो मुसलमान कहां तो सही लाई हैं मीट जे काटे छे लाई तो हजड़िया नोट ले छाई अखुला कैक वह हां तो सिदाई छे कागज लूपा छे अफेर जेवन तुझा घरमा घर्वत्ती खरी देला तो है देभो वह हैं ले तो ले चेक नहीं लेचे एक बात वरा सुच बत बहुत रूपा घरी तोने के तो हिंदू मुसलमान या लावे चे हाँ जाए जब जाओ मसीन मुसलमान जाएं हिंदू भुम्यार और जादव ब्रामान जाएं दलित कहाँ तब तो मतर अभिकास नहीं सब्सक्राइब एक बात सोच लिजिए ये साजिस एक दिन में हमारे खिलाफ महीं रची गई है इस साजिस को बरी ध्यान से गढ़ा गया है बुना गया है और इस ट्रैप में हम इस तरीके से फस गए हैं कि एक बार सिखाया गया पंची को कि सिकारी आएगा दाना डालेगा भूल से उसमें फसना नहीं सिकारी आया भी दाना भी डाला पंची पोल भी रहे थे सिकारी आएगा दाना डालेगा भूल से उसमें फसना नहीं फसने के हमको मालूम है कभी ये बेगो सना चिलाए लेकिन जो चुनाव परचार के दौरान हुआ है उसको जड़ा आप गौर से देखिए एको नेता जी पर दौर एक पॉन खईने सीखी खुसने सब्कुस तो ठीक है कर दिया को भूम्याब भोटी नहीं है इक आदमी इस बता हूं दूसर बात बता हूं हमें पुछेच्व तरह सब्स कि हमरा जब कोई भोट दईये ने रह लाएका इप परेसान कथिल छते है कथील काला जंडा लेक हमरा स्वागत करे लावे छते हैं अभी रस्ताम आइप करे रही आए तो एको नूनू हमरा भजबाग जंडा देखा इप करे रहे है हमरा गिर जिडाजी घंखिन की हरा राग उपर बेर लगा देना चाहेगे कलिये रहे पुरबर्क बेर लगवे पहले अपन जंडा हरियर का राग बदलो है हजपाग जंडा देखनो हमरा हरियर राग चाहेगी ना अब बुझों जिए अपन जंडा ठीक्स ने देखा लगी तो बेब बेसर तरफ एक भाई जी छती हमरा मंद पर राथी नमल योकी मुझलेवाद कदम गगाथ हमरा रैली मेलखी फूप बढ़ियां-बढ़ियां बात पललखी अकाहलखिन की देश में भाजपा को हराने के लिए सबको एक जूट होने की जरूरत है सबे लोग मैं लिलक है कि ठ प्रकार ने हमको पूछा कि आप तरफ रसंप खुदी कह दिये थे कि भाजपा को हराने के लिए सबको एकठा होने की जरूरत है तो बोले तरफ रसंपे हमला करने की जरूरत है तो दिलक है लिए बिए द्ultyकार में पूछा कि आप पहते हैं गाइआ वे लिए हमल्ले का बेटा हैं वो तो पाँच बारे गंसी रहे हैं तो पचीस सर्थ सिवा किये हैं न और कत्या सिवा कर चाहिए वो जुनों का सम्मान करना चाहिए करना चाहिए नहीं करना चाहिए और बेटा जब बड़ा हो जाता है तो वाप की जिम्मेवारी अपने कंधे पे ले लेता है, लेता एक नहीं लेता है, तो अगर घर में ऐसा होता है, तो समाज में तो यह हो ही सकता है, कि जो राजलीते में बुझूड गी हैं, उनकी जिम्मेवारी नौजवान अपने कंधे पे ले लेता है, 25 साल वो सेवा करती अब हम पर देते हैं, ठीक रहेगा एक लीड है, एक राफ गोसाई जाए सथी लोगी का, बहुत जोस, गोसाई कल्खिन की, गोसाई कल्खिन की, लड़का भाजपा का बी टीम है, ऐ महाराच, जुवान भी तो और साथ लेते तो, मुह का तो चीज, मत बोल यही बात, यह बात कौन मानेगा भला की अब आप लोगों के बी जोना चाहते हैं, चुनावह यह पहली बार नहीं हो रहा है, और हम इस बात के लिए, लड़ रहे हैं, यह चुनावह आख़्णी बार नहीं हो, इसलिए, जो लोग इस तरह की भाशा बोल रहे हैं, उनको मैं एक अपील करना चाहता हूँ साहब चुनाव तो आना जाना है हिंदुस्तान को बचाना है इस बात को दिमाग में डाल दीजिए इसलिए मैं आप तमाम लोगों से आग्रह करना चाहता हूँ कि हम लोगतंत्र को बचाने की लड़ाई उलर वहे हैं इसलिए हमको संब्रकला परिचे देना है हम लोगतंत्रिक लोग हैं लोगतंत्र में भरोसा रखते हैं जमुर्यत को मानने वाले लोग हैं इसलिए हम अपनी तरफ से अपना आपा नहीं खोए गई खोने की जोगत है क्या है बोकलाती कौन सी टीम है जो आ रही होती है इसलिए हम लोग आपको ऑखलाना किसी के उपर हमला करना और जवाब देना होगा तो कहा देंगे एक नमर में इसलिए मैं आप लोगों से अगरे करता हूं कि इस तरह के किसी बहस में हमको नहीं फसना है कौन भी टीम है और कौन सी टीम हमको इस बहस में नहीं जाना है हमको इस बात को सोचना है कि बेगु सराई के लिए क्या जरूरी है और देश के लिए क्या जरूरी है बेगु सराई के लिए जरूरी ये है कि जिस तरीके से बेगु सराई में लगातार महाल खराब करने की कोशिस की जा रही है उसके खिराफ हम तमाम लोगों को एक जुट रहने की जरूरत है इस मिट्टी में तमाम लोगों ने अपने खून पसीने बहाए हैं तमाम लोगों ने अपना बनिदान दिया है इन सरकों को सभी जाती और धर्म के लोगों ने मिलकर बनाया है बेगुत सराई की इस खुनिस्ता को हिंदू मुसल्मान मिलकर के सजाया है इसलिए इस बहस में हम नहीं जाएंगे हमारा मुद्धा ये है कि अगर हम चुना लग रहे हैं तो हम इस बात पर लग रहे हैं कि बेगुत सराई के तीस लाख लोगों का मान सम्मान के से बढ़ेगा और कहते हैं न कि मान सम्मान सिर्फ नारा लगाने से नहीं बढ़ेगा मान सम्मान सिर्फ चुनाव लगने से नहीं बढ़ेगा मान सम्मान इस बात से बढ़ेगा जब हम बेगु सराइक के मुद्दों पर अपनी आवाज को भुलंद करेंगे और बेगु सराइक का मुद्दा ये है कि बेगु सराइक में आज तक एक उनिवस्टी नहीं खुल पाई है एक बात सोचकर बताईए कल्पवास मेला लगता है सिमड्या मा लोग दर्भंगा सावेचे मुक्ती खाते ले ले बेगु सराइक लोग दर्भंगा जाए छे डिगरी खाते ले इच्छीन बात्षा है वह आवेच अगान आवेल हमें लेगे डिगरी लेला कौन जरूरी छे हम पर दर्भंगा जाए कि डिगरी लेला क्या वेगु सराइ में जमीन नहीं है वेगु सराइक लोग टैक्स नहीं देते हैं तो फिर वेगु सरामें इनुवस्टी क्यों नहीं है यह हमारा सवाल है इस बात को आप समझे यह हमारा सवाल है अब सोच के देखिए पड़ावे बेगू सरायक मस्टर पढ़य वह बेगू सरायक मास्टर अब पढ़या वह बेगू सरायक चेल अगुन लेकिन कोची कहां चेल रहा है कोची। थिम्ली मकाँ मालिक यह नवह डिय तरकार 77 आपंड अपध्र हों सभ खरण 600 पेचा यह कोची। बेगू सराय में नहीं चल सके चाए, बेगू सराय में यूपियसी तयारी नहीं हो सके चाए, बेगू सराय में इंजिनिंग तयारी नहीं हो सके चाए, बेगू सराय में इससी तयारी नहीं हो सके चाए, तिक बात को सोचिए, आज बेगू सराय में वकवास की नहीं विजन की जरूरत है इस बात को आप समझेए और विजन ये है कि अगर हम बेगु सराई में जो 30 लाख लोग रहते हैं उन 30 लाख लोगों के लिए योजना बनाएं तो बेगु सराई हिंदुस्तान का सबसे अच्छा जिला बन सकता है ये सारी खासे बेगु सराई को बहतर बनाया जा स सकता है बेगु सराई में एक अच्छी इंवस्टी खुले बेगु सराई में यदि एक IIT के स्थापना हो यदि बेगु सराई के ही डॉक्टर जो बाहर में नौकरी कर रहे हैं अगर उनको बेगु सराई में पढ़िया अस्पताल खोल करके उनको वहां पर रखा जाए तो ैगु सराई को लोगों को हिलाज़ कराने के लिए पठना और दिनली जाने की ज़रुद नाहीं परेगी हाप पटनों दिल्ली के ने गो यह putsए आली एकश्प्रेस चलेया खिलिए रही वार वार उनीलस लरखा प्लेणनननर fedonलड़्प अरह सुमलने फ्वेधरेन और ये जुमिघ मतही गएचा और्च though कि सेवा करने के लिए आये हैं मूँ सवाजगिया निकलना जब आंगनवारी की महिलाओं को उनका जो मिनमम वेज है वो नहीं मिलता है तब आप किसी निता को रोड़ पुर बैच्छे हुए धर्ना करते हुए देखें हैं जब आसा बहु को काम करने के बदले उनको दाम नही जब नेता को विरोज करते हुए देखें हैं दूसर रूपा पांसो असरे चार्स्वा रूपा बिर्धापिल सिंग मिले चाहां अब पांस्वा घूस लगे चाहां इंदरा आवास में घौर ले जाइवो ना तीसाजार सब रेट पता है सब रेट पता है तहे साहे जब नोच रखी है अम्होन मुश्ची है कि पॉट सो अतीस हजार इनुवस्टी आई आई चीएम से जिंदाबाद ठपा ठप बचंगे यह होती है मुद्दों की राजनिती मुद्दों पर राजनिती होना बहुत जरूरी है और बेगु सराय में वो तमाम संभावनाएं हैं कि बेगु सराय एक बहतरीन जिला बन सकता है कैसे बन सकता है खाली हमें अमानित्सानिया बखवास करना है लिए हमरा पास प्लान चेह हमरा आपास योजना अच्छा कि एक बात हमको सोच के बताएए विए में मक्का उपस्ता एक नहीं उपस्ता है आम मॉलन इन सिनेमा देखालगे लों हैं कि ठूगाम लेख खाय चाहो फॉपक्ण को ने कॉंचीज बना थाए कि मकई कहा उब जाए चाहे करा हमें पॉपक्र नहीं बना सकेचिया ए पूरा दुनिया पॉपक्र नहीं खिला सकेचिया पिसम्भावना चाहिकी नहीं चाहिए तमाटर बेगुसराय मंच चामीन खांच विजली नहीं पहुंचलाई सब गाउमाँ चामीन पहुंच गेले तो बेगुसराय टमाटर के अगल कोल्ड इस्ट्वर्म रख देल जाए तो टमाटर से स्वास बहिं सके छेगी नहीं और मनीपूरों कराजा एक भेज सके छेगी नहीं और नेपाल समस्तिपूर खगरिया पटना सेक्पूरा लखी सराइबर वर्विगा यह तमाम सब ध्यान नहीं दिया जा रहा है सिर्फ और सिर्फ जुम्लेवाजी की जा रही है और जुम्लेवाजी की हालत यह है कि एक बार फैक्टरी बंद करते हैं और दूसरी बार फैक्टरी का आकर के सिलान्यास करते हैं लेकिन बंद करने और सिलान्यास करने के बीच में जो सबस फटलाइजर टॉंसीप पर आश्रित थे उनके पनिवार को पलायन करना परा हम्रा भिनायव गुरू जी रह थे भोर ये खटारा साइकिल एक ट्यूशन पर हमें घुमे रहती गोर ये घौद जब टॉंसीप ये नहीं रह लाए तो ट्यूशन के ग्रागाज को परहे थे सब्सक्राइब जब कोई फैक्टरी लगती है उसके साथ जब टॉंसीप बसता है तो उस टॉंसीप के आफपास उद्योग धंदों के साथ रोजगार पाती का भी विकास होता है लेकिन यह जो नया फटलाजर खुल रहा है उसके बारे में आप जैन दीजिए उसमें मजदूर काम करेंगे दो सो तो रहेंगे कितने दूसरों कुने पांच सक्ते हो लागता है एक हजार लोग यदि हैं तो कितना रोजगार पैदा होता है ये फटलाजर और उस फटलाज अधर में जो यूरिया पैदा होता था तो आज पास के किसानों को यूरिया सबसीदी के डेक पर मिलता था और आज यूरिया खात का जो बोरा है उसमें से पांच किलो खा दिया निकाल लिए हैं 45 किलो उसको बना दिये हैं देखाई ने जो सेंपूर गसिस जड़ों इंवरस्टी जब बनेगी तो यहां के जो लोग पढ़ने के लिए पलायन करते हैं उनको पलायन नहीं करना परेगा वेगू सराई का पैसा वेगू सराई में ही रहेगा अगर इंडिस्रियल डवलप्मेंट भी करना है तो यह जो बड़ी इंडिस्री आएगी तो वो हमको धुमा ज्यादा खिलाएगी, रोजगार कम पैदा करेगी, खुल जाए, हमको तो ये भी वरोसा नहीं है, कि ये भी खुलेगा कि नहीं खुलेगा, खुल जाए तो हम इसका स्वागत करते हैं, लेकिन बड़ी इंडस्ट्री की तुलना में, अगर छोटी इंडस्ट्री का वि अगरिक फार्मिंग हो सकती है, कि हम में यह मस्रूम हो गई बहा है, अब मोदी जी घातिल गजवे सले 4000 रूपे की तीके अचाए, तो यहां के किसानों को उनके फसलगा सही डाम मिलेगा, और फिर किसान, मैला, कुछला, धोती, पहना, गमचला, चन्ठानीं का टहक नहीं होना, किसान भी पढ़ियां, रेवन की चस्मा देय का बुल्लेट से चलते एक जिन दिक्वाश inhal गेता, किसान से मोईल लेगा, किसान के हाथ भी लैप्टॉप होगा, किसान के हाथ भी ट्याप होगा, क्यों नहीं हो सकता है, पढ़ा लिखा große हैं कि मंत्री जी का बेटा मंत्री बनना चाहता है, मुख मंत्री जी का बेटा मुख मंत्री बनना चाहता है, परदान मंत्री जी का बेटा परदान मंत्री बनना चाहता है, लेकिन किसान का बेटा, परदान मंत्री बनना चाहता है, लेकिन किसान का बेटा, परदान मंत्री बनना हम यह कह रहे थे कि लेकिन किसान का बेटा क्यों नहीं किसान बनना चाहता है कि सानी और घ्यती की हालत थे पहतर किया जाए और पलायन को यदी रोका जाए और जो मानव संसाधन है सिक्षा मंत्राले का नाम सिक्षा मंत्राले नहीं है सिक्षा मंत्राले का नाम मानव संसाधन मंत्राले है उस मानव संसाधन मंत्राले में जडि मानव के संसाधन का मेनेजमेंट किया जाए तो मैं आपको बता देता हूँ कि हमारे बच्चों को पोटा जाने की ज़रूरत नहीं है बेगु सराय का पैसा बेगु सराय में ही रहेगा बेगु सराय के सिख्षक बेगु सराय में ही पढ़ाएंगे और बेगु सराय का बच्चा बेगु सराय में ही पढ़ेगा दो ऐसी चीजे हैं जिसके द्वारा बेगु सराय का आर्थिक विकास किया सकता है लेकिन वेगुस राय का आर्थिक विकास तब होगा ना जब टीवी पर ये मुद्दे निकल करके सामने आएंगे टीवी पर चुनाओ की खूड चर्चा हो रही है सबसे जादा चर्चा तो इस बात की होती है कि वेगुस राय में इस बार मुकाबला त्रिकोनिया है कौन बोला कि मुकाबला त्रिकोनिया मुकाबला भी त्रिकोनिया होता है उसती दीन वह लोग लड़ाई चाहे हो उसती दूगा लड़ाई चाहे एक वो आटा पर वही चल रहाई चाहे उसती आमने सामने की होती है और ये लड़ाई दो लोगों के बीच की लड़ाई नहीं है ये लड़ाई एक जन्ने की लड़ाई नहीं है ये लड़ाई एक पार्टी को बचाने की लड़ाई नहीं है ये लड़ाई इस देश में तिरंगे को बचाने की लड़ाई है इस बा करने की लडाई में एक तरफ बेगु सराई जिले के लोगों का अपना आत्म सम्मान और मान सम्मान है और दूसरी तरफ बेगु सराई को जो अपमानित करने वाली ताक्ते हैं उनका जूट है इसलिए हम कहते हैं यह लडाई हक बनाम लूट की है और सच बनाम जूट की है यह इसलिए जो हमारा भरोसा है तो हवाम थोड़े ही भरोसा होए के लिए नहीं आप लोग का भी है ना चारों तरफ से आवाज आ रही है ना और यही कारण है कि बीजेपी को हमारे खिलाप कहने के लिए कुछ नहीं है तो बीजेपी दो तरह का बीडियो बनाती है एक बीडियो मुशलमानों के बीच में घुमाती है और दूसरा बीडियो घुम्यारों के बीच में घुमाती है घुम्यारों के बीच में जाकर के कह रहे हैं कि भाई ये तो सेना विरोधी है ये तो टुकरा टुकरा गैंग का मुझे सफाई देना पशन नहीं है लेकिन मैं एक सच आप तमाम लोगों को बताता हूं सच ये है कि सेना के नाम पर सबसे ज़्यादा गंदी राजनिती अगर इस देश में किशे ने किया है इसमें भाजपा ने किया इस बाता आप चाहिए तो राजनिती गंदी इसलिए है कि आज जब मैं यहां खड़ा होकर के बोल रहा हूं तो मैं यह सोच समझ करके बोल रहा हूं क्योंकि चुनाव आयोग के बार बार कहने के बावजूद पढ़ान मंत्री ने और अमिस्साह और इनकी पूरी की पूरी पाटी ने चुनाव आयो सेना का नाम बार-बार अपने भाशनों में लिया है और जब उसमें लिया है तो यह जरूरी है कि बेगुस राय जिला को जब उन्होंने अपमानित किया है यहां से उनको एक मुहतोर जवाब देने की जरूरत है और मैं यह जवाब देना चाहता हूं कि मेरे घर से मेरे कोधी नहीं है हम सेना के नाम पर जो कुरसी पाने वाले लोग है उनके बिरोध में खरें इस बात को जाहिए हमारा साफ साफ मानना है कि किसी भी इस्थिती में सेना के नाम पर राजनिती नहीं होनी चाहिए किसी भी इस्थिती में सेना को घसीट कर राजनिती में नहीं ला जो हमेशा अपने काम में नाकाम रहती है, सेना के पीछे छुप करके अपना जान बचाना चाहती है, और सेना के सम्मान से अपना मान सम्मान का रख्षा करना चाहती है, और यहां जब वो बिगुस राय आये, तो उन्होंने सहीद पिंटु सिंग का नाम अपने मूँ से लिय किस मुझे वो नाम लेते हैं किस मुझे वो नाम लेते हैं जिस दिन सहीद पिंटु सिंग का पार्थिप सरी पटना एरपोट पे आया था यह पूरा का पूरा भाजपा का कुनवा अपनी रेली करने में बेस्त था एक माला चरहने की फुर्चत नहीं देगा और आज जब भा पखड़ी कितना दूर था वेगुस राइसे पखड़ी बहुत दूर तो नहीं था क्यों नहीं आप इस सहाधत देने वाले जवान के घर पर जाने की ये बात आप अपने दिमाग में डाल लीजिए कभी देखा है गोट और सपोर्ट के लिए अमित साह मादरी तिक्षित के पास गए थे किसी किसान के पास इनको जाते हुए देखा है कभी किसान जिसने आत्म हत्या की हो उनके पड़िवार को आशुप पोच्टे हुए देखा है कभी देखा है उनके साथ बैट करके ये खरना खा रहे हो ये है इनकी हकीकत और मन से खरा हो करके कहते हैं कि पुलवाना में सहीद होने वाले सहीद पिंटु सिंगों में सहादत देता इनको इतना भी नहीं मालूम है कि सहीद पिंटु सिंग की सहादत पुलवामे में नहीं हुई थी, पुलवामा के बाद भी थी, जिनको इतना नहीं मालूम हो, वो सेना पे तुक्ष राजनीती करते हैं, और कहते हैं कि हमने पाकिस्तान में घुच करके पाकिस्तान को मारा, लगता है जिसे मोधी जी इनका सच में आपको बताता है, जिस मसूद अज़ड पर बुलवामा का अटैक करने का आरोप है, उस मसूद अज़ड को किसने पकड़ा और किसने छोड़ा, वीजेपी ने पकड़ा नहीं, इस देश के जवानों ने उसको पकड़ा, और भाजपा ने अपने लोगों को ब कि जहाज का आपहरन किया गया, लेकिन उस जहाज को छुड़ाने के लिए सेना तयार बैची थी, मैं यह प्रस्म पुछना चाहता हूँ, कि तम सेना को क्यों नहीं आदेश दिया गया, कि जाओ और जहाज को छुड़ा करके ले आओ, हम आतंकवादी को नहीं यह सवाल में आप से पूछा, यह बैमानी है, इस बैमानी को समझिए, यह बैमानी यह है कि आप दुकानदार से पंखा खरीद करके ले गए, दुकानदार आप से पूरा एक हजार रुपईया लिया, पंखा जब आप अपने घर में ले गए, पंखा को जब आपने लगाय नट भोल्ट टाइट किया स्विच दिया पंखा नहीं चला पंखा लेकर जब वापस गए आप दुकांदार को कहने के लिए कि ये भाई पंखा नहीं चल रहा है तो दुकांदार कहेगा कि हमारे देस के जवान कुर्वानी दे रहे हैं और आपको पंखे की परी हुई है अरे देश तो दे रहा है कुर्वानी जवान भी दे रहे हैं कुर्वानी तुम ससुरी बताओ कि पांखा गाय नहीं काम कर रहा है ये कौन सवाल खड़ा कर रहा है कि हमारे देश के जवान बीर नहीं है जब मोदी जी जनव नहीं लिये थे ना तब भी हमारे देश के जबान वीड़ थे खिंग नहीं थे ? अरे आगादी के वक्त भी हमारे देश के जबानों ने अपनी वीड़ता दिखाये खिंग नहीं दिखाये खिंग घिंग ले ते रही सुख्वणी आंख महँआरी खोलन लाफ अठी keynote कि यह नहीं कर रहा हैं कि देश के जवान जो है वह बीरे और तुमको पंखे की परी हुई िस साजिस को समझे इस सरकार कितनी चालाकी से अपना सारा का सारा नाकामी सेना की काम्यावी से छुपा देना चाहते हैं सेना की काम्याबी अपनी जगह सेना को पूरा देश सलाम कर रहा है और सहीदों के नाम अपनी सलामत भेज रहा है उनके लिए दुआया कर रहा है उनको आसिरबात दे रहा है और सहीदों के पड़िवार के साथ ठरा है आप ये बताईए कि बतोर परधान मंत्री आपने क्या क इस पहलवान की हालत ये है कि ये सांसद निधी का पैसा नहीं करच कर पाए और इनका मन्क्राले जब से जादा नोन पर फर्णिंग मन्क्राले है और मैं तो कहता हूं कि हाथ कंगन को आर्सी क्या पढ़े लिखे को भार्सी क्या आप वेगु सराय के लोग बेगु सराय के चारों चोगदी घूम करके देख दीजिए गिराज सिंग के नाम का एक पत्थर दिखा दीजिए हम समझ लेंगे कि गिराज सिंग इस देश में बतार मंतरी काम की है एक को को पत्थर जब चुनाव आया है तो कह रहे हैं कि हमारा तो नानी घर है बेगु सराय कि आप अपने नानी घर के लिए कुछ किये हैं इस बात को आप समझे कि यह बहस क्यों खड़ा किया जाता है क्यों इस तरह की बाते की जाती है ताकि इनका जो काम है जो काम यह नहीं किये हैं उस पर कोई सवाल नहीं खड़ा कर सके कोई यह नहीं पूच सके कि ठीक है ये बताईए मुदी जी हमारे खाते में 15 लाग रुपया क्यों नहीं आया ये बताईए कि जवानों को दो करार नोकरी क्यों नहीं मिली ये बताईए कि इस देश में जो आपने वादा किया था उन वादों को पूरा क्यों नहीं किया गया ये सवाल है चुनाव यदि हो रहा ह तो चुनाव इस मुद्दे पढ़ोगा कि पिछला जो आपका घोषना पत्र था उस घोषना पत्र में जो आपने वादा किया था उन वागों में से कितने वागों को पुरा किया गया ये सवाल पुछा जाना चाहिए इस सवाल को गुम्राह करने के लिए ये राष्ट्रुआ नारा लगा रहे हैं एक बात मैं आपको कह देता हूं कि इनका इतिहास क्या है इनका इतिहास इस देश में शहादत का इतिहास नहीं है खगदारी का इतिहास है इस बात को याद रखियेगा। इस बात को याद रखिएगा, कि जब इस देश के लोग सहादत दे रहे थे, तब ये अपना कैडियर बनाने में लगे हुए थे, और जब देश आजाद हो गया, तो देश की आजादी के बाद, इन्होंने तिरंगे जंडे को मानने से इंकार कर दिया, इस देश के संविधान इनका एजंडा कभी नहीं था, सरकार बनाना इनका एजंडा था, इस बात को आप जान दीचे, सरकार ये हर बार बना लेते हैं, लेकिन मंदिर नहीं बनता है, और मंदिर बनाने का एजंडा हर बार अगले पेज़ पेज़ पे, फिर चालिश में पेज़ पे, अगली बार ह सकता है वोसना पत्र जो संकल्पत्र में तब्दील हुआ है इस संकल्पत्र से मंदिर का मुद्दा ही गायब कर दिया जाए हमें इस बात की पड़ी है कि अगर हिंदुस्तान में राजनिकी होगी तो लोगों के मुद्दों पर होगी और लोगों का मुद्दा ये है कि सब को स शर्भान यह हमारा मुता है, इस लिए हम आपसे आकरह करने के लिये आए हैं, कि जब आप 29 तारिख को मतदान करने के लिए जाईएगा, तो आपको एक एक इतिहासिक तैसला लेने की दर्कार है, यह दर्कार इसलिए है कि आप जानते हैं, कि पूरी दुनिया आपके तरफ द लेते हैं और कहते हैं कि क्या लाजवाब है यह धर्ति क्या लाजवाब है यह मिट इसलिए हुआ इसलिए लोग अपने-अपने हिस्से की लडाइव। गर्व तेस्था को भीचाने की लडाईव देन कोई Facebook पे गाली खा रहा है कोई WhatsApp पे गाली खा रहा है किसी को स्कूल के WhatsApp ग्रूप से बाहर कर दिया जा रहा है किसी को वाफिस के WhatsApp ग्रूप से बाहर कर दिया जा रहा है कोई Office में लड़ रहा है कोई चाई की दुकान में लड़ रहा है कोई खेत में लड़ रहा है, कोई अडालत में लड़ रहा है, कोई बस में बात बहस कर रहा है, कोई ट्रेन में बहस कर रहा है, यह तमाम लोग अपने अपने हिस्से की लड़ाई लड़ रहे हैं, और यह तमाम लोग पूरे देश और पूरी दुनिया में अपने अपने हिस् सब्सक्राइब करने के लिए जाईएगा यो मतदान तो इस साधारन मतदान नहीं इस बाद के बारा आपको पुले देश को एक संदेशा भूजने की जोड़त है तो संदेशा ये है कि जिस तरीके से भादपा ने बेगु सणाई की विट्टी को पधराम किया है इस बात को आपको इनाद रखने की जोड़त है आप यह समझ लिजीए एकर यह मेरी व्यक्तिगत कड़ाई होती अगर यह मुझे व्यक्तिगत कौन के देश को ही कह रहे होते तो इससे इंकोट के दो-दो हाथ कर लेके हमको को जिकत है ये ग्रामोनी मामला नहीं है ये एक राजनितिक मामता है और ये राजनितिक कलंग वेगु सराई के लोगों के माफ़ों के लगाया गया है इस बात को आप जाने हुए और ये साथ वेगु सराई के इत्मास को ठीक से जानते नहीं है वेगु सराई के इत्मास को अगर इन्हो जोशा देता हूं यह आरोप जूट है और इस जूट को हम जूट साबित पर रहेंगे यह वाप से हमारा वादा है लेकिन आप लोगों को भी इस बाद का जवाब आपको देना पड़ेगा पूरी दुनिया को आपको यह संदेशा देना पड़ेगा कि जो सरकार भेवू जो सरकार गिरिदाज जैसे नकारा मंती को हमारे उपको ठूमने का कोशिश करेगी उसको करारा जवाब मिलेगा उसको प्रूट जवाब दोगाएगा इस बात का हमको पूरा भरोसा है इसलिए मैं आप तमाम लोगों से आतरों करने के लिए आया हूं कि आज का वक्त एक ग जंडे की और एक रंग की एक दूस्ता नहीं इस बात को जुनाग में ढ़नी चीए एक पक्रकार ने हमसे पूछा कि आपकी गारी पे आपकी पार्टी का जंडा क्यों नहीं होता है हमने कहां साहब अगर आचार संगिता नहीं होता तो हम प्यांगा जंडा लगा करके अपन अगली बात जब तैस तारिक को परिणाम आएगा तो हमारी गारी पे तिरंगा जंडा लगा होगा इसी लिए प्यात्तमाम जोहों से आज़र करने के लिए आया हूँ आज एक बड़ी मज़दार चीज हुई जब हम लोग पधियात्रा के लिए आ रहे थे तो रास्ते में एक बारात जा रही थे बारात की गारी पे पूस्टे कित्का हुआ था कनहया संक्रीटी एक दोस्ते मज़ा करते हुए कहा कि यार ये पढ़ करके हम तो ऐसा क्यों लग रहा है कनहया भरसेज मूती की नहीं है ये लड़ाई एक करफ भूद बोलने वाले व्रोद में तो कहत करते हैं कि सरकार पूछ भी करें ये नहीं बताती है कि मोजी जी ने क्या अच्छा ताम को कहते हैं कि सरकार कुछ भी करें जो अब गोट सरकार को ही देए एक तरफ वो लोग हैं जो कहते हैं कि अगर हमने भोट दिया है मोजी जी को हम मोजी जी से सवाल भी करेंगे आपको गाली देना है गाली दीजिए आपको मुकदमा करना है मुकदमा कीजिए आपको गोली देना है गोली दीजिए आपको जेल देना है जेल दीजिए हम सवाल पूछेंगे और परधान मंत्री से सवाल पूछना देश भक्ती है, इसलिए मैं आपके कहता हूँ, कि आपको कितना भी देश भोही कहते रहें, देश भिद में, जन भिद में, सरकार से सवाल पूछते रहें, सत्ता से सवाल पूछते रहें, यही भक्त का तकाजा है, यही न्याय की लडा यह लड़ाई मोदी भर्सेट वी लपीपल ऑफ इंडिया की लड़ाई है इस बात पातने जनाव में जाएंगे इसको अगर मजबूत जवाब और ओपनिंग कहीं से मिलेगा तो बेगुसराई की धर्ति से मिलेगा इस बात को हमको पुरा घ्रोसा है बेगुसराई इतिहास ब बनाने के संबन में एक बात हमार्ग को कह गते हीं यह जीवन पाइक इसतफाक है एक है कि नमबर हमको एक मिल गया है और end-धरoff में गया है ना इक है एस घियुआ को जङा नंबर हमको रेक मिल गया है और हमारा निशान जानते हैं क्या है कटनी किये हैं ना दोओं काट लिए हैं ना कोंची साटे हैं पोजा बना लिए ना भोट का पोजा भी सेयार रखिये 29 दारिक को दाऊनी करना है हमते हमें को 29 दारिक को दाऊनी करेंगे और इस देश नहीं पूरी दुनिया को एक संदेशा देगे इस देश में लोग तंत्र जिंदा है और यूशाना को अपने सर्टाइप बना करके रखा है । जबाब हमको पूरी दुनिया को द learner है इसलिए मैं आपसे आग्रह करता हूँ कि 29 तारिक को जाईए मतदान कीजिए और ये अपने दिमाग में रखिएगा कि इस बार लड़ाई दल की नहीं दिल की है इसलिए जब आप मतदान के सामने जाईएगा दिल की फुकार सुनिएगा और दिल की फुकार यही होगी कि पुसा के मन सम्मान को बचाना है इसी आसा मिश्वास के साथ आप तमाम लोगों को सुम्रिया राकते अपनी बात को फुक्त रखा हैं सुम्रिया इंतलाव जुन्दावाद हमारी एक ना जुन्दावाद